नमस्कार दोस्तों, intraday stocks की डेली वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे पांच ऐसे intraday stocks जिसे आप कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। साथ ही हम देखेंगे प्रीवियस डे के जो भी स्टॉक्स रहेंगे उनका रिजल्ट क्या उनमें आपको यहाँ पे देखने को मिला है, यदि आपको प्रॉफिट हुआ है या फिर लॉस हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कल के intraday stocks जो हमने प्रीवियस वीडियो में प्रोवाइड किए थे उनका रिजल्ट क्या रहा है। सबसे पहले हम फटाफट से उनको देख लेते हैं एक बार। सबसे पहला स्टॉक था दोस्तों हमारा अडानी पोर्ट्स का। अडानी पोर्ट्स में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो बाइंग लेवल दिया था नौ सौ चौवन रुपये का, तो आपको यहाँ पे इसमें first target and second target दोनों आपको यहाँ पे देखने को मिला है। फर्स्ट पंद्रह मिनट की कैंडल में ही आपको फर्स्ट टारगेट है वो देखने को मिल गया था। तो आई होप आप सभी ने इसमें भी प्रॉफिट कमाया होगा। यदि आपने पहला टारगेट बुक नहीं किया है तो उसके बाद में भी लेवल रीटेस्ट होने के बाद में जैसे इसने अपसाइड मोमेंटम किया है उसके बाद में भी आप लोग इसमें प्रॉफिट है वो अच्छी तरीके से कमा सकते थे यदि आप लोगों ने इसमें कमाया है तो। सेकंड stocks था दोस्तों हमारा टाइटन कंपनी का, इसमें हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ था। हमने यहाँ पे इसके समथिंग यहाँ पे हमने यहाँ पे बाइंग लेवल दिया था, लेकिन दोस्तों इसकी गैप अप ओपनिंग होने की वजह से आपको यहाँ पे एंट्री नहीं लेनी थी, क्योंकि दोस्तों जब इसमें गैप अप ओपनिंग होती है तो आप यहाँ देखते हैं हमने इस करीब इसमें यहाँ पे इस लेवल पे बाइंग बताई थी ऊपर की साइड में, लेकिन मार्केट यहाँ पे ओपन हुआ और नीचे की साइड में मोमेंटम कर रहा था। यदि गैप अप ओपन होने के बाद में लेवल रिटेस्ट होने के बाद में फिर से अपसाइड मोमेंटम दिखाता है तो आपको यहाँ पे ओपन यानी आपको एंट्री लेनी थी, अन्यथा आपको इसको इग्नोर करना था। लेकिन ये स्टॉक है कंटिन्यूसली आपको यहाँ पे डाउनफॉल की साइड में देखने को मिला है टुडे में, तो आप इसको इग्नोर कर सकते थे। इसके बाद में दोस्तों हमारा एक intraday stocks था बीपीसीएल का। बीपीसीएल में हमारे को एंट्री है वो नहीं देखने को मिली, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, इसी के ऊपर आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। यदि आप इसको ठीक तरीके से कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड करते हैं तो भी आप इसमें भी प्रॉफिट है वो कमा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे इसमें ज़रूर थोड़ा सा मोमेंटम दिखाया है, लेकिन यहाँ पे ये कैंडल क्लोज हुई उसके बाद में ये कैंडल है वो फिर से नीचे की साइड में सस्टेन कर गई है। तो यहाँ पे इस कैंडल में वॉल्यूम्स ज़रूर देखने को मिला है। देखते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे ब्रेक करता है या फिर नहीं करता है। यदि ब्रेक करता है तो आप इसको ट्रैक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमारा intraday stocks था एशियन पेंट्स का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं एशियन पेंट्स ने यहाँ पे ओपनिंग दी थी करीब, उसके बाद में इसने ओपनिंग देने के बाद में फर्स्ट पाँच मिनट में ही दोस्तों इसने जो फर्स्ट टारगेट हमारा था वो अचीव कर लिया और उसके बाद में इसने डाउन साइड में मोमेंटम वो कर लिया। यदि आपको इसमें एंट्री लेने का मौका नहीं मिला है तो भी आपके लिए कुछ भी आपको यहाँ पे लॉस है वो नहीं हुआ है, क्योंकि इसमें फर्स्ट टारगेट है वो जल्दी अचीव हो गया था, फिर से इसने एक डाउनफॉल की तरफ है वो मूवमेंट किया है। अब हम बात करते हैं दोस्तों कल के लिए intraday stocks जिसे आप कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिस पे आपको लाइव मार्केट में अपडेट्स है वो मिलती रहेगी। अब हम बात करते हैं दोस्तों आज का हमारा फर्स्ट intraday stocks, इसमें हमारा दोस्तों फर्स्ट intraday stocks रहेगा भारती एयरटेल का, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों भारती एयरटेल 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हम यहाँ पे ओपन कर रहे हैं। आप यहाँ पे नीचे से देख सकते हैं एक सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है इसी ट्रेंड लाइन पे, तो इसी ट्रेंड लाइन पे एक सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है और ऊपर की साइड में आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस है, फिर यहाँ पे बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है, यानी स्टॉक ऊपर जाने की फिराक में तो है, लेकिन आपको यहाँ पे एक ही जगह पे स्टॉक है वो फंसा हुआ है। और नीचे की साइड में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो भी कैंडल्स बन रही है उसमें आपको ऊपर की साइड में ज़रूर आपको यहाँ पे बाइंग देखने को मिल रही है, यानी आपको सेलिंग का प्रेशर इसमें आपको कम देखने को मिल रहा है। तो हो सकता है कल के दिन में यदि ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो आप लोग इसको बाई कर सकते हैं। सेवन एट नाइन इसके अबोव आप बाई कर सकते हैं और आप स्टॉप लॉस, छोटा सा स्टॉप लॉस लेके चल चल सकते हैं सात सौ तिरासी रुपये का, और आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा सात सौ पंचानवे रुपये और आठ सौ रुपये। इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे इसमें सेलिंग भी कर सकते हैं। जो यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है, यहाँ पे सपोर्ट मिला है, यहाँ पे मिला है, यहाँ पे मिला है, यहाँ, यानी करीब तीन से चार बार इसमें सपोर्ट मिला है। तो यदि ये स्टॉक कल यहाँ से थोड़ा ऊपर ओपन होता है और नीचे की साइड में सस्टेन करता है तो आप इसमें यहाँ पे जैसे ये लेवल रिटेस्ट करता है तो आप इसमें यहाँ पे सेलिंग भी कर सकते हैं। सेलिंग का सिनेरियो भी मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है, आप इसको भी एक बार चेकआउट कर सकते हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यदि स्टॉक ऊपर ओपन होता है, नीचे की साइड में सस्टेन करता है, तो जैसे ही कैंडल ब्रेक करती है दोस्तों, यानी ब्रेकआउट वाली कैंडल के बाद में जैसे ही दूसरी कैंडल इसका लो ब्रेक करती है तब आपको इसमें एंट्री लेना है, नहीं आपको इसमें एंट्री नहीं लेना है। या फिर स्टॉक यहाँ पे ओपन होके और ऊपर की साइड में ब्रेक करता है तो आपको ऊपर की साइड में ट्रेड लेना है इसमें। इसके अलावा दोस्तों हमारा दूसरा intraday stocks रहेगा वो है जे एस डब्ल्यू स्टील का। इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैं एक बार आपको यहाँ पे इसको थोड़ा वन आवर के टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ दोस्तों ये किस तरीके से चल रहा है। वन आवर के टाइम फ्रेम में दोस्तों आप यहाँ पे इस स्टॉक को देख सकते हैं, एक ट्रेंड लाइन के ऊपर ये स्टॉक चल रहा है। तो फिलहाल आपको यहाँ पे इसमें बाइंग देखने को मिल रही है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे लिया, यहाँ पे भी इसने सपोर्ट लिया, यहाँ पे भी लिया और यहाँ पे भी ले रहा है दोस्तों। तो यदि कल के ट्रेडिंग सेशन में ये नीचे की साइड में ब्रेकआउट करता है तो आप लोग इसमें नीचे की साइड में सेलिंग कर सकते हो, या फिर ये ऊपर की साइड में इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद में नेक्स्ट कैंडल जो इस ट्रेंड लाइन के ब्रेक करने वाली कैंडल का हाई ब्रेक करती है तो आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने बाइंग और सेलिंग दोनों सिनेरियो आपको यहाँ पे दे रखे हैं, तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं दोनों ही। इसके अलावा दोस्तों हमारा थर्ड intraday stocks रहेगा रिलायंस का। रिलायंस में भी आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, रिलायंस आप यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में ये नीचे की साइड में डाउनफॉल हो रहा है, यानी तीन से चार बार करीब high and low high and low बना, बना रहा है। उसके बाद में ये यहाँ पे अब ये फंस चुका है, यानी करीब यहाँ पे नीचे में देखिए दोस्तों एक दो यानी तीन बार सपोर्ट ले चुका है। अब यहाँ पे फिर से यदि ये ऊपर की साइड में मोमेंटम करता है, ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है, तो आपको यहाँ पे बाइंग लेवल दिया गया है पच्चीस सौ सत्तर के ऊपर का, और स्टॉप लॉस आपको रखना है, प्रीवियस कैंडल होती है उसका आपको लो के जस्ट नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है, और आपका टारगेट रहेगा दोस्तों पच्चीस सौ अट्ठासी रुपये का आपको यहाँ पे समथिंग यहाँ पे, और उसके बाद में सेकंड टारगेट आपका इस रेजिस्टेंस के समथिंग आपको यहाँ पे टारगेट रखना है। तो आप यहाँ पे इसको भी ज़रूर ट्रैक कर सकते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में। इसके अलावा दोस्तों हमारा चौथा intraday stocks रहेगा टाटा मोटर्स का, जिसमें भी आप लोग एंट्री ले सकते हैं। यदि आपको इसमें एंट्री मिलती है, यदि इसमें लेवल ब्रेकआउट होता है तो आप इसमें भी एंट्री ले सकते हैं। टाटा मोटर्स में भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है, फिर से नीचे आया, यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है, यहाँ पे ये ब्रेकआउट करने वाला ही था लेकिन ब्रेकआउट नहीं कर पाया, फिर से प्राइस है वो नीचे की साइड में सस्टेन हो गया। तो हो सकता है आपको यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है इस पॉइंट पे, तो आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं। यदि आपको ब्रेकआउट मिलता है तो आप इसमें छोटे से स्टॉप लॉस यानी प्रीवियस कैंडल होती है उसका स्टॉप लॉस के साथ में आप लोग बाई कर सकते हैं। यदि स्टॉक यहाँ पे ओपन होता है और नीचे की साइड में सस्टेन करता है तो नीचे की साइड में ब्रेकआउट करने के बाद में जो भी कैंडल ब्रेकआउट वाली कैंडल होती है उसके बाद में दूसरी कैंडल होती है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में, तो उसका लो ब्रेक करती है, तो आप लोग इसमें सेलिंग का सिनेरियो भी बना सकते हैं। आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत एफर्ट्स है वो ज़रूर डालिएगा, तो आपको इसमें भी है वो प्रॉफिट होने के चांसेस मिल सकते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में। यदि आपको इस ये लेवल ब्रेकआउट होता है तो आप यहाँ पे ज़रूर एंट्री ले सकते हैं बाई अबव, यानी 450 के ऊपर आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि ये एक इसमें हाई इंपल्स बना हुआ है, इसके ऊपर आप लोग यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। और आपका टारगेट रहेगा दोस्तों ये जो फर्स्ट रेजिस्टेंस है इसके समथिंग चार सौ चौवन रुपये के समथिंग आपका यहाँ पे टारगेट रहेगा। चार सौ अड़तालीस रुपये का ये शेयर है फिलहाल। उसके बाद में दोस्तों हमारा लास्ट intraday stocks रहेगा, वो रहेगा एयू बैंक का, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है उसका intraday stocks. इसको भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, करीब ये एक ट्रेंड लाइन के ऊपर यहाँ पे चल रहा है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ से ये स्टार्ट हुआ है, इस तरीके से चल रहा है। ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया, ऊपर की साइड में रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया और उसके बाद में रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया। यहाँ पे आपको यहाँ पे नीचे में कल भी यहाँ पे ये इस ट्रेंड लाइन पे ये सपोर्ट लिया है, तो यहाँ पे सेलिंग यानी आपको प्रेशर है वो ऊपर की साइड में बाइंग का ही देखने को मिला है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें भी आपको यहाँ पे बाइंग का आपको यहाँ पे देखने को मिला है। मैं एक बार इसको फिर से थोड़ा सा डिलीट कर देता हूँ ब्लैक वाली लाइन को, ताकि आपको ठीक तरीके से देखने को मिले। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे इसने ज़रूर सपोर्ट लिया इस ट्रेंड लाइन पे, लेकिन फिर से यहाँ पे आपको यहाँ पे ऊपर की साइड में वायर्स है वो फिर से घुस गए हैं, तो आपको यहाँ पे ऊपर यहाँ पे इस पे क्लोजिंग देखने को मिली है। यहाँ पे एक बार पहले ये ऊपर जाने की कोशिश कर चुका है, तो ज़रूर कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको यहाँ पे या तो गैप अप ओपनिंग देखने को मिलेगी। यदि गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो आपको इसको अवॉइड करना है। यदि गैप अप होके नीचे आके यहाँ से फिर से ऊपर की साइड में मोमेंटम करता है तो छोटे से स्टॉप लॉस के साथ में आप लोग इसमें एंटर कर सकते हैं, अन्यथा आपको इसको इग्नोर करता है। बाइंग लेवल और आपको यहाँ पे टारगेट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। छः सौ तिरासी के ऊपर आपको बाइंग करना है और आपका स्टॉप लॉस है वो आप अपने हिसाब से प्रीवियस कैंडल का लो है वो आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। टारगेट आपको 690 और छः सौ चौरानवे रुपये का टारगेट आपको देखने को मिल जाएगा। सो ये है दोस्तों आज जो हमने पांच intraday stocks बताए हैं उनको आप कल के ट्रेडिंग सेशन में ट्रेड कर सकते हैं। सो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। लेटेस्ट लाइव मार्केट में कोई भी इंट्राडे के लिए अपडेट्स रहेगी वो telegram channel पे आपको देखने को मिल जाएगी। telegram channel को आप लोग जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। सीखते रहो, कमाते रहो और खुश रहो।